इस बार वर्ष दो हज़ार चौबीस में शिवरात्रि का व्रत आठ मार्च को रखा जाएगा। शिवरात्रि का त्यौहार फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाया जाता है। वैसे तो प्रत्येक माह की चतुर्दशी तिथि को शिवरात्रि होती है, परंतु फाल्गुन माह की जो चतुर्दशी तिथि होती है वह विशेष होती है। कहते हैं कि इस दिन भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का विवाह हुआ था। आज के दिन ही शिव भक्त व्रत रखते हैं और भगवान शिव जी की पूजा अर्चना करते हैं और उन्हें प्रसन्न करते हैं। इस बार वर्ष दो हज़ार चौबीस में फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि का प्रारंभ आठ मार्च को रात नौ बजकर सत्तावन मिनट से शुरू होगी। वहीं फाल्गुन माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि का समापन नौ मार्च की शाम को छह बजकर सत्रह मिनट पर हो रहा है। वैसे तो हिंदू धर्म में उदया तिथि के अनुसार व्रत रखा जाता है, लेकिन इस व्रत में जिस मध्य रात्रि को यह तिथि पड़ती है उस दिन यह व्रत रखा जाता है, इसलिए इस बार यह व्रत आठ मार्च दो हज़ार चौबीस को रखा जाएगा। महाशिवरात्रि के दिन निशिता काल की पूजा करना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। इस बार निशिता काल की पूजा का मुहूर्त देर रात को बारह बजकर सात मिनट से मध्य रात्रि बारह बजकर छप्पन मिनट तक है। भगवान शिव जी की पूजा उपासना चार प्रहरों में की जाती है। ऐसी मान्यता है कि जो व्यक्ति चार प्रहरों की पूजा करता है उस व्यक्ति के जीवन से सभी प्रकार के पापों से मुक्ति होती है। साथ ही उस व्यक्ति को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। चार प्रहर की पूजा संध्याकालीन यानी कि प्रदोष काल से शुरू होती है और अगले दिन ब्रह्म मुहूर्त तक चलती है। पहले प्रहर में दूध से शिवजी के ईशान स्वरूप को, दूसरे प्रहर में दही से शिवजी के अघोर स्वरूप को, तीसरे प्रहर में घी से शिवजी के वामदेव स्वरूप को और चौथे प्रहर में शहद से सदोजात स्वरूप को अभिषेक किया जाता है। महाशिवरात्रि की रात सिद्धिदायिनी होती है, इसीलिए इस रात्रि में की गई पूजा अर्चना विशेष फल देने वाली है। अगर कोई भी शिव भक्त चार बार पूजन करे और अभिषेक न कर सके तो सबसे पहले प्रहर में ही पूजा अवश्य कर ले, तो भी उसको शिवरात्रि की पूजा का लाभ मिलता है। वहीं रात्रि के प्रथम प्रहर की पूजा का समय शाम को छह बजकर उनतीस मिनट से रात के नौ बजकर तैंतीस मिनट तक है। वहीं रात्रि के द्वितीय प्रहर की पूजा का समय आठ मार्च की सुबह नौ बजकर तैंतीस मिनट से लेकर नौ मार्च की सुबह बारह बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। रात्रि की तृतीय प्रहर की पूजा का समय नौ मार्च की सुबह बारह बजकर सैंतीस मिनट से तीन बजकर चालीस मिनट तक है। वहीं रात्रि के चतुर्थ प्रहर की पूजा का समय नौ मार्च की सुबह तीन बजकर चालीस मिनट से लेकर छह बजकर सत्रह मिनट तक है।
हिंदू पंचांग के अनुसार इस दिन सुबह ही सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है। सुबह छह बजकर पैंतालीस मिनट से दस बजकर इकतालीस मिनट तक इस बार सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा। इसके अलावा महाशिवरात्रि व्रत का पारण आप अगले दिन नौ मार्च को सुबह छह बजकर चौवालीस मिनट से लेकर छह बजकर अट्ठारह मिनट तक कर सकते हैं। महाशिवरात्रि में जितनी महत्वपूर्ण दिन की पूजा होती है उतनी ही महत्वपूर्ण रात्रि के समय की पूजा होती है। साथ ही महाशिवरात्रि के व्रत में अन्न ग्रहण नहीं किया जाता है। यह व्रत जल या फिर फलाहार पर किया जाता है। साथ ही रात्रि की पूजा के बाद इस व्रत में फलाहार भी ग्रहण नहीं किया जाता है। महाशिवरात्रि के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठे और भगवान शिव जी व माता पार्वती को प्रणाम करके व्रत का संकल्प ले। फिर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करे और भोलेनाथ के समक्ष निराहार व्रत का संकल्प ले। दिन भर ओम नमः शिवाय का जाप करे और भोलेनाथ की पूजा में आप जो तिलक लगाते हैं वह त्रिपुंड लगाए। त्रिपुंड में तीन रेखाएं होती है और कहते हैं कि इस त्रिपुंड में सत्ताईस देवताओं का वास होता है। त्रिपुंड की एक रेखा में नौ देवताओं का वास होता है। इसी तरह से त्रिपुंड की तीनों रेखाओं में सत्ताईस देवताओं का वास होता है। इसीलिए शिवजी की पूजा में जो आप तिलक लगाते हैं वह त्रिपुंड ही धारण करें। और इस दिन मंदिर में जाकर शिवलिंग की पूजा जरूर करनी चाहिए। इस दिन यदि आप मंदिर में जाकर पूजा कर रहे हैं तो भी पहले अपने घर पर पूजा करके जाए, उसके बाद मंदिर में जाए। अपने घर के मंदिर को कोरा छोड़कर मंदिर में पूजा करने नहीं जाए। दिन भर की पूजा करने के बाद सूर्यास्त के समय शुभ मुहूर्त में घर के पूजा स्थल पर गंगा जल का छिड़काव करे। फिर उत्तर दिशा की ओर मुंह करे और चंदन को तीन उंगलियों में लगाए और अपने सिर के बाईं ओर से दाईं ओर की तरफ त्रिपुंड लगाए। फिर शिव जी को दूध, दही, शक्कर, घी, गंगा जल, गन्ने का रस, आपके पास जो भी सामग्री मौजूद हो उन सभी से शिवलिंग का अभिषेक करे और फिर बेलपत्र चढ़ाकर शिव जी की पूजा करे। यदि संभव हो तो इस दिन मिट्टी का शिवलिंग अवश्य ही बनाए। महाशिवरात्रि पर पार्थिव शिवलिंग की पूजा सबसे अधिक उत्तम मानी जाती है। इस शिवलिंग की पूजा करने से मनुष्य को आर्थिक तंगी से छुटकारा मिलता है। पार्थिव शिवलिंग यानी कि मिट्टी से बना हुआ शिवलिंग बनाने के लिए बेलपत्र के पेड़ के नीचे की मिट्टी या फिर पीपल के पेड़ के नीचे की मिट्टी या फिर आप किसी नदी या तालाब की जो मिट्टी होती है उसका उपयोग कर सकते हैं। इस मिट्टी में गाय का गोबर, गुड़, मक्खन और भस्म मिलाकर अपने हाथ के अंगूठे के बराबर शिवलिंग मिलाए। यदि आप इनमें से किसी भी सामग्री को नहीं मिला सकते हैं तो इस मिट्टी में थोड़ा सा गंगा जल मिलाए और फिर अपने हाथ के अंगूठे के जितना शिवलिंग बनाए और उसकी पूजा करें। फिर शिवजी का अभिषेक करे। वह अभिषेक करते समय महामृत्युंजय मंत्र का जाप करते रहे।
इस मंत्र के उच्चारण मात्र से ही शिव जी समस्त प्रकार की प्रार्थना पूरी करते हैं। फिर उसके बाद भस्म या चंदन से महादेव जी को त्रिपुंड लगाए। ग्यारह बेलपत्र में ओम लिखकर भगवान शिव जी को अर्पित करें। आप शिवलिंग पर चढ़ाए हुए बिल्वपत्र को धोकर फिर से पूजा में प्रयोग कर सकते हैं। फिर आप शिव जी को भांग, पान के पत्ते, बेलपत्र, आक के फूल, धतूरा, अबीर, गुलाल, शमी के पत्र, एक मुट्ठी अक्षत शिवलिंग पर चढ़ाए। साथ ही धूप जलाए और चौमुखी घी का दीपक लगाकर शिव चालीसा का पाठ करे। काले धतूरे को फोड़कर उसका फल चढ़ाए। यह शिव जी को अत्यधिक ही प्रिय है। फिर शिव जी की ओम जय शिव ओमकारा वाली आरती करे और फिर शिव जी की परिक्रमा लगाए। ध्यान रहे, शिव जी की आधी परिक्रमा ही की जाती है। साथ ही शिव जी की परिक्रमा में जो जल बह कर जाता है उसको उलांघा नहीं जाता है। इस तरह से आप अपनी पूजा संपन्न करते हैं। फिर शिवलिंग पर जो प्रसाद चढ़ाया जाता है उसे ग्रहण नहीं करे और अगले दिन शिवलिंग के साथ नदी में प्रवाहित करे। हमने आपको यह संक्षिप्त पूजा विधि बताई है। विस्तृत पूजा विधि जानने के लिए हमारे चैनल पर आने वाली अगली वीडियो देखें। साथ ही उस वीडियो में हम यह भी बात करेंगे कि शिवलिंग पर किस प्रकार के धान चढ़ाने से किन फलों की प्राप्ति होती है। और साथ ही हम यह भी बात करेंगे कि शिवरात्रि के दिन आपको अपनी पूजा करते समय और किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। उम्मीद है आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। बोलो शिव शंकर महाराज की जय।